दोस्तों, आज हम यहाँ पर ये जानेंगे कि CTET एक्चुअली क्या होता है और किस तरीके से आप CTET दे सकते हैं, क्या उसकी एलिजिबिलिटीज होती है, कितने उसके passing marks होते हैं general S T S C and OBC के लिए, और साथ ही साथ आपको CTET के बाद क्या अपॉर्चुनिटीज मिलती है, किस तरीके से आप यहाँ पर एक Eligibility पाते हैं टीचर बनने के लिए। साथ ही साथ हम बात करेंगे यहाँ पे एग्जामिनेशन पर्पस के बारे में और ये भी बात करेंगे आज की हम फॉर्म कब निकलते हैं। देखिए, सबसे पहली बात, अगर आप तमाम लोग ये बात जरूर जानना चाहते थे कि CTET के फॉर्म कब निकलते हैं, तो देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक साल में दो बार, मतलब वन ईयर में टू टाइम्स आपको CTET देने को मिलता है। इसका जो ड्यूरेशन होता है ये आपको पहला जो होता है वो जून में निकलता है और दूसरा फॉर्म जो होता है वो एक बार दिसंबर में निकलता है। मतलब ये छः छः महीने में एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं और ये एग्जाम का फॉर्म एक बार आपको जून में भरने को मिलता है तो एक बार आपको दिसंबर में भरने को मिलता है। ये आगे पीछे हो सकता है क्योंकि कई बार क्या होता है एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं हो पाते हैं, जिस वजह से ये मंथ जो है आगे पीछे हो जाते हैं, पर इसका एग्जैक्ट मंथ जून और दिसंबर ही है। साथ ही साथ अगर हम यहाँ बात करें CTET एक्चुअली क्या है, देखिए अगर आपको ऑल इंडिया लेवल पर, अगर आपको ऑल इंडिया लेवल पर टीचर बनने की एक Eligibility पाना है, एक पात्रता पाना है कि आप शिक्षक बन सकते हैं, तो उसके लिए आपको CTET पास करना अनिवार्य होता है। अब CTET में दो पेपर कराए जाते हैं अभी तक, पेपर वन और पेपर टू। अगर आप वन टू फिफ्थ के टीचर बनना चाहते हैं तो आपको पेपर वन देना चाहिए, अगर आप सिक्स टू एट के टीचर बनना चाहते हैं तो आपको पेपर टू देना होगा। अब ये दोनों पेपर में क्या डिफरेंसेस होते हैं, क्या इनके क्वालिफिकेशंस होते हैं, इसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। देखिए, अगर आप पेपर वन देना चाहते हैं तो आप ट्वेल्थ पास हैं तो भी आप इस एग्जामिनेशन को दे सकते हैं। अगर आपने ट्वेल्थ पास किया हुआ है और आपने बीएड किया है, बीटीसी किया है, डीएड किया हुआ है या इसी के जैसा कोई और डिप्लोमा आपने किया हुआ है, तो डेफिनेटली आप वन टू फिफ्थ के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। अगर आप टीचर बनना चाहते हैं सिक्स टू एट के, तो आपको कम से कम ग्रेजुएशन होना चाहिए। ग्रेजुएशन का मतलब क्या होता है, आपके पास बीएससी होना चाहिए, आपके पास बीकॉम होना चाहिए या आपके पास होना चाहिए बीए। अगर ये डिग्रीज आपके पास है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं यहाँ सिक्स टू एट के लिए। अगर आपके पास इसके साथ साथ बीएड है, डीएड है, बीटीसी है, तो भी आप यहाँ पर दोनों पेपर फिल कर सकते हैं। तो I think आपको Eligibility बिल्कुल क्लियर हो गई है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट हो दोनों पेपर की Eligibility पर तो प्लीज कमेंट करना, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। अगर हम लोग यहाँ बात करें कि अभी ये CTET 2022 की हम बात कर रहे हैं, कब की हम बात कर रहे हैं, 2022 जो अभी चल रहा है। एक्चुअली यहाँ कुछ परिवर्तन जरूर हुए हैं 2021-2022 में। पहले परीक्षा जो थी ऑफलाइन होती थी, अब यहाँ पर वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पे होगी, मतलब ऑनलाइन एग्जामिनेशन के थ्रू आपके एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जाएंगे।
आपको अगर क्वेश्चन की क्वांटिटी की अगर हम बात करें तो 150 क्वेश्चन दिए जाएंगे। एक क्वेश्चन में आपका एक नंबर होता है। यहाँ पर आपको एक बात मैं बता दूं कि negative मार्किंग नहीं होती है। यहाँ पर क्या नहीं होता है, negative मार्किंग नहीं होती है। 150 क्वेश्चन और एक क्वेश्चन एक नंबर पर होता है, तो यहाँ पर आप एक क्वेश्चन एक मिनट है आपके पास और एक नंबर है और कोई भी negative मार्किंग इसमें नहीं है। अगर आप पहला पेपर दे रहे हैं जिसे क्लास वन टू फिफ्थ के लिए कहते हैं, तो तीस नंबर का बाल विकास आ जाता है। दो कोई भी लैंग्वेजेस आएगी आपकी, जो भी भाषा हो, हिंदी इंग्लिश हो सकती है, संस्कृत हिंदी हो सकती है, उर्दू हो सकती है, तो वो तीस तीस नंबर की पूछी जाती है। गणित भी यहाँ पे तीस नंबर की आती है और पर्यावरण अध्ययन आपको यहाँ पर तीस नंबर का पूछा जाएगा। अगर ओवरऑल हम बात करें तो 150 नंबर का पेपर होगा, ढाई घंटे का समय होगा, कोई negative मार्किंग नहीं होगी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, कंप्यूटर में आपको एग्जामिनेशन देना होगा। तो ये आपको पेपर वन का कुछ शेड्यूल था। पेपर टू का भी सेम रहता है, बस यहाँ पे ये वाला सेक्शन थोड़ा सा चेंज हो जाता है। यहाँ पर जो बच्चा Social science का है उसको साठ नंबर की Social science आएगी, जो बच्चा मैथमेटिक्स एंड साइंस का है तो उसे साइंस एंड मैथमेटिक्स सिक्सटी नंबर की पूछी जाएगी। बाकी बाल विकास और ये लैंग्वेजेस के दोनों सेक्शन सेम रहेंगे। तो ये टाइम भी सेम रहेगा, क्वेश्चन की क्वांटिटी भी सेम रहेगी, एक क्वेश्चन एक नंबर के लिए रहेगा, negative मार्किंग इसमें भी नहीं रहेगी। तो ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई हैं। अब नेक्स्ट आपका जो सवाल था, बहुत ज़्यादा आपका सवाल पूछा जाता है, आप जैसा देखते हैं CTET का passing marks क्या है। तो अगर आप CTET की passing marks की बात करते हैं तो देखिए जनरल, जनरल की अगर हम बात करें, जनरल कैटेगरीज की बात करें तो आपको सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए। सिक्सटी परसेंट का मतलब होता है कि आपको कम से कम नब्बे नंबर की रिक्वायरमेंट यहाँ पे कम से कम नब्बे नंबर लेने ही पड़ेंगे, अदरवाइज आप क्वालिफाई नहीं होंगे। साथ ही साथ अगर आप एससी में, एसटी में, ओबीसी में तो आप 55 से काम चला सकते हैं। 55% मतलब आप लोग यहाँ पे मान सकते हैं कि लगभग ये जो मार्क्स है ये जाएंगे 82 83 के आसपास जाएंगे। आप 83 पकड़ कर चलो, तिरासी नंबर पे आप यहाँ पे क्वालिफाई माने जाएंगे। अब आप लोगों का एक सवाल और आता है, क्या सारे सेक्शन में पास होना जरूरी है? जैसे आपको सीडीपी में भी पास होना जरूरी है, हिंदी में पास होना जरूरी है, मैथमेटिक्स में या EVS में पास होना जरूरी है, या टोटल नब्बे नंबर आप ले लेंगे तो आप पास हो जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, देखिए क्या होता है, सभी सेक्शन में पास होना बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। यहाँ पर आप किसी भी तरीके से अगर यहाँ पे नब्बे नंबर लेकर आ जाते हैं तो आप क्वालिफाई माने जाएंगे जनरल कैटेगरी से। ये है, आप अगर सीडीपी अटेम्प्ट भी नहीं करते हैं, मान लेते हैं <coughs> आपका सीडीपी में जीरो है और इसको मिलाकर बाकी सब्जेक्ट को मिलाकर नब्बे नंबर हो रहे हैं, तब भी आप इस केस में भी क्वालिफाई माने जाएंगे। ये चीजें आप समझ गए होंगे मेरे हिसाब से बहुत बेहतर तरीके से।
सॉरी फॉर that guys, हम लोग बात करें आफ्टर CTET क्या होने वाला है, आफ्टर CTET क्या होगा। तो देखिए आफ्टर CTET बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज होती है, कुछ आपको डायरेक्टली जॉब मिलती है, कुछ इनडायरेक्टली जॉब मिलती है। अब देखिए यहाँ आपको बहुत लोग जानते हैं कि CTET के बाद केवीएस होता है, एनवीएस होता है, केवीएस होता है, केंद्रीय विद्यालय संगठन, नवोदय विद्यालय संगठन और ये दिल्ली बोर्ड होता है। तो यह तीन जगह, तीन जगह तो आपकी सीट पक्की हो ही जाती है CTET को पास करने के बाद। मगर अगर आ, आपके कुछ ऐसे स्टेट होते हैं जो TET का एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं कराते हैं, जैसे कि बिहार। देखिए बिहार में डायरेक्टली CTET पास करने के बाद आपको डायरेक्टली जॉब मिलती है, डायरेक्ट जॉब मिलती है विदाउट एनी एग्जामिनेशन। गाइस आप CTET पास है, CTET क्वालिफाई है, आप बिहार में शिक्षक बन सकते हैं। आपको बता दूं आपको बिहार में डायरेक्टली जॉब मिल जाती है और बिहार के अतिरिक्त ऐसे बहुत सारे राज्य हैं जो CTET के बाद आपको डायरेक्टली जॉब देते हैं। दूसरी बात, अगर आप केवीएस का फॉर्म भरेंगे, एनवीएस का, डीएसएसबी का, तो इनका एग्जाम पास करना होगा। CTET पास करने के बाद देन आपको यहाँ भी जॉब मिल सकती है। साथ ही साथ अगर आप डायरेक्टली जॉब करना चाहते हैं तो जो बड़े-बड़े प्राइवेट स्कूल होते हैं, नामी स्कूल होते हैं, या आप कह सकते हैं कि जैसे कि केवीएस हो गया, एनवीएस हो गया, इनमें गेस्ट फैकल्टीज की वैकेंसीज आती है, जिनकी सैलरी मोर देन 25,000 होती है, मोर देन 25,000 होती है इनकी सैलरीज। अब इनकी सैलरीज के लिए ये इन्हें कहा जाता है एक्चुअली कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड टीचर। तो वहाँ भी ये कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड टीचर उनको रखा जाता है जो CTET क्वालिफाई होता है। तो आप डायरेक्टली भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर CTET आप पास हैं तो आप अपने आसपास के केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय या कोई प्राइवेट स्कूलों में आप अप्लाई कर सकते हैं थ्रू CTET मार्कशीट। देन आपको वहाँ पढ़ाने का अगर मौका मिलेगा, अगर वहाँ पे सीट अवेलेबल है तो, और आपको सैलरी अच्छी खासी दी जाएगी, लगभग पच्चीस हज़ार से ऊपर की सैलरी मिल जाती है। तो ये तो थे बड़े फायदे CTET पास करने के बाद। अब देखिए दोस्तों, मैंने आपको जैसा कि बताया कि मोड अब ऑनलाइन हो जाएगा, negative marking नहीं रहेगी और 150 मिनट का टाइम, 150 क्वेश्चन आप लोगों को दिए जाएंगे। साथ ही साथ आपको ये सारे सवालों के जवाब इस वीडियो के माध्यम से दिए गए हैं। मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा, अभी भी अगर आपका कोई डाउट रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, हम आपका डाउट जो है वो तुरंत से तुरंत क्लियर करने की कोशिश करेंगे दोस्तों। ठीक है, मिलते हैं आप लोगों से अभी एक, एक जबरदस्त लाइव क्लास में। आज के लिए इतने ही रखते हैं गाइस, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much everyone to watching this video.